गुड और चने के फाइदे ये तो आप चानते ही होगा कि भुने चने खाने से सिहत को बहुत फाइदा मिलता है लेकिन जब इनके साथ गुड कभी 7 किया जाए तो ये शिरीर के लिए बहुत ही फाइदान सावित होता है मर्दों के लिए गुर और चना खाना कावी फाइदा मन्द होता है लेकिन जो महिलाई सबता में एक बर गुर और चना खाती है उनमें आयरेन की कमी नहीं होती अकसल पुरुष बॉड़ी बिनाने के लिए जिम में जाकर कसरत करती है ऐसे में उने गुर और चने का सेवन जरूर करना चाहिए इससे मसल्स मजबूत होते हैं और श्रीर को अनेक फाइदे मिलते हैं गुर खाने से खून बढ़ता है और चना स्ट्यामिना बढ़ता है अगर आपने गुर और चना साथ में खाना चालू कर दिया है तो रोग आपसे कोसर दूर रहेंगे ठंड के मौसम में गुर और चना खाने से जो फाइदे मिलते हैं वो और ज़्यादा बढ़ जाते हैं सर्दी में क्योंकि आपको सर्दी से बचाता है तो आई जानते हैं गुल और चना साथ में खाने के फाइदों के बारे में चना और गुल दोनों ही गरम पर करते के होते हैं जब आप इन दोनों का सेवन करते हैं तो इससे आपका शिरीर गरम रहता है जो ठंड में होने वाली सर्दी और जुकाम से आपको बचाता है मर्दों को रोजाना इसका सेवन करना चाहिए जिससे उनकी चेरे की चमक बढ़ेगी और वे पहले से भी ज़्यादा स्मार्ट लगेंगे गुल और चने को एक साथ खाने से श्रीर का मेटबलिजम बढ़ता है जो मटापे को कम करने मदद करता है कई मर्द वजन कम करने के लिए जिम जाकर अक्सेसाज करते हैं उन्हें गुल और चने का सेवन जरूर करना चाहिए श्रीर का एडाजेस्टन सिस्टेम खराब होने की वज़े से कब्ज और एसलिटीट की समस्से हो जाती है ऐसे में गुल और चना खाएं इसमें फाइबर होता है जो पाचन शक्ति को तेज करता है गुल और चने को मिलागर खाने से दिमाग तेज होता है इसमें विटाविन B6 होता है जो याददास्त को बढ़ाता है इसमें fast force होता है जो दांतों के लिए बहुत फाइदेमंद है इसके 7 से दांत मजबूत होते हैं और जल्दी नहीं तूटते जिन लोगों को दिल से जुड़ी कोई समस्या होती है उनके लिए गुल और चने का 7 बहुत फाइदेमंद है इसमें potassium होता है जो heart attack होने से आपको बिचाता है दोस्तों आपको बता दे कि गुल और चने में calcium होता है जो हड्यों को मजबूत करता है इसको रुजाना 7 से गठिया के रोगय को बहुत फाइदा मिलता है चने और गुड खाने वालों व्यक्ति सद्याव जवानी के असास करता है कमजोरी दूर होती है और श्रीर पुष्ट बना रहता है श्रीर में बल, विर्य और तेज बना रहता है गुड और चने में आईरन से भरपूर होती है यही कारण है कि एनेमिया से बचने के लिए अभेद माददगार सावित होता है गुड में उच मात्रा में आइरन होता है बनेवे चने में आइरन के सासत प्रोटीन भी पाया जाता है इस प्रकार गुड और चने को एक सत मिलागर खाने से एनेमिया रोग के लिए जिम्मेदार अवशिक पोश्की तत्तों की कमी पूरी हो जाती है और खून की कमी दूर होती है तो दोस्तों ये थे गुल और चना खाने के अनमल फाइदे अमीद है आपको जानकर अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेर जुरूर करें ताकि वो भी इसका फाइदा उठा सकें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्तेवर्दक जानकारिया लेकर आते रहेंगे तो जुरेरर मेडी अपडेट्स के साथ नोशकार धन्यवाद